हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज बात करेंगे एमईएस भर्ती के बारे में, यानी कि मिनिस्ट्री इंजीनियर सर्विस के पदों पर बम्पर भर्तियों का ऐलान कर दिया गया है। तो फॉर्म को कैसे आवेदन करना होगा, कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, इस भर्ती में एज लिमिट आपकी क्या होनी चाहिए, सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि सिलेक्शन आपका कैसे होगा, चयन आपका कैसे होगा, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई, इस भर्ती की शुरुआती और लास्ट डेट क्या होने वाली है, इस भर्ती की सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। और दोस्तों आपको एक ज़रूरी बात बता दें कि यहाँ पे काफ़ी बच्चे कमेंट करते हैं, सर ये भर्ती आई है या नहीं। तो यहाँ पे आपको कहने का मतलब ये बता दें कि जो भर्ती आई रहती हैं, कुछ ऐसे पदों पर भर्तियाँ भी आती हैं जो दो ही तीन दिन के लिए अवेलेबल होती हैं, उसके बाद इसकी भर्ती की यानी कि ऑफलाइन हो जाती है, यानी कि ऑनलाइन करने की लास्ट डेट ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को दबाए रहेंगे तो आप कोई भी जानकारी यानी कि कोई भी छोटी से छोटी जानकारी आप मिस ना कर पाएंगे। तो बिना टाइम गवाए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन होगी, आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। तो बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं, जो कि official website पर इस भर्ती का official notification भी जारी कर दिया गया है। यहाँ पे टोटल पोस्ट जो है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चौदह हज़ार छः सौ पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। पोस्ट नेम यहाँ पे वैकेंसी आप देख पा रहे हो जो कि ग्रुप सी है। यहाँ पे जेई सिविल के पदों पर, जेई ई एम के पदों पर यहाँ पे इसी प्रकार से आप भर्तियों को चेक कर पा रहे होंगे। डी मैन यहाँ पे आप चेक कर पा रहे होंगे। और यहाँ पे सुपरवाइजर के पदों पर एल डी सी स्टोनो इसी प्रकार से आप दोस्तों देख पा रहे होंगे। भर्ती को यहाँ पे आपको सारी जानकारी देते हुए यहाँ पे सबसे पहले आपको शॉर्ट में जानकारी दी जाएगी, यानी कि भर्ती को कैसे आवेदन करना होगा, किस कैटेगरी पर भर्ती निकाली गई है, कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, ये भी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको शॉर्ट में जानकारी बता दी जाए तो ऑर्गेनाइजेशन नेम जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आर्मी एम ई एस है। जॉब कैटेगरी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि डिफेंस जॉब है। जॉब लोकेशन यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया है दोस्तों निर्धारित की गई है। और यहाँ पे who can apply, यहाँ पे ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे एग्जाम सेंटर के बारे में बात करेंगे तो ऑल ओवर इंडिया यानी कि जहाँ भी आप चूज करना चाहते हैं अपना सेंटर वहाँ पे आप एग्जाम दे पाएंगे। ऐसे चूज नहीं कर पाएंगे, आपका जहाँ भी सेंटर दे दिया जाएगा वहीं पे आप एग्जाम दे पाएंगे। यहाँ पे जेंडर के बारे में बात कर ली जाए तो मेल एंड फीमेल यानी कि यहाँ पे महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए अप्लाई मोड, तो अप्लाई मोड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ऑनलाइन माध्यम से इस फॉर्म को बिल्कुल बिल्कुल आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दिया जाए जनरल ओबीसी किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों फीस अभी तक यानी कि पेमेंट अभी आपकी जारी नहीं की गई है, यानी कि निर्धारित नहीं की गई है। यहाँ पे कम से कम आपकी सौ रुपये फीस लगने वाली है। एस सी एस टी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए बिल्कुल फीस फ्री रहेगी अब भी और बाद में भी। और यहाँ पे आइए बात कर ली जाए कि फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपको पेमेंट कैसे जमा करना होगा तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो कि credit card, debit card, net banking, e challan शुल्क मोड के माध्यम से आप पेमेंट को भी जमा कर पाएंगे। इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में बात कर लिया जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अठारह वर्ष से तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। एज में रिलैक्सेशन यानी कि छूट भी दी जाएगी। यहाँ पे एस सी कैंडिडेट को पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा। यहाँ पे आइए इस भर्ती की पे स्केल यानी कि सैलरी के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए, आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि यहाँ पे इकतालीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी भी आप सभी को दी जाएगी। आइए दोस्तों इस भर्ती की एजुकेशन डिटेल्स यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे सिंपल और सिंपल बारहवीं की पास परीक्षा की होनी चाहिए, यानी कि कम से कम बारहवीं परीक्षा पास है तो भी इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए जो कि यहाँ पे कंप्यूटर में आपको बता दिया जाए, कंप्यूटर में भी यहाँ पे आपकी मांगी गई है सर्टिफिकेट। और यहाँ पे जो मार्क्स निर्धारित किए गए हैं हर सब्जेक्ट में कम से कम तीस परसेंट से चालीस परसेंट के बीच में मार्क्स आपके होने चाहिए, वो भी तो ओनली टेन यानी कि दसवीं क्लास में। और यहाँ पे आपको बताएंगे कि इस भर्ती की एजुकेशन यहाँ पे एलिजिबिलिटी डिटेल्स के बारे में, एजुकेशन तो बता ही दिए, एलिजिबिलिटी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे तो मेल कैंडिडेट के लिए हाइट यहाँ पे एक सौ बासठ सेंटीमीटर की और यहाँ पे मेल कैंडिडेट जो हैं all north Indian zone candidate से बिलोंग करते हैं, उनके लिए हाइट 160 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। फीमेल कैंडिडेट की हाइट जो यहाँ पे निर्धारित की गई है एक सौ बावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए जो all north Indian zone candidate से बिलोंग करते हैं उनके लिए एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। चेस्ट यहाँ पे 70 से लेकर 75 के बीच में चेस्ट आपका होना चाहिए दोस्तों इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए। यहाँ पे आइए बात कर लीजिए आर्मी एमईएस भर्ती की रनिंग टेस्ट के बारे में। तो यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए जो रनिंग निर्धारित की गई है वो 26 किलोमीटर बिल्कुल चार घंटे में कंप्लीट करनी होगी। फीमेल कैंडिडेट की रनिंग यहाँ पे आप देख पा रहे हो सोलह किलोमीटर बिल्कुल चार घंटे में कंप्लीट करनी होगी। इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लिया जाए यानी कि चयन प्रक्रिया के बारे में बात कर लिया जाए तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए जो कि फिजिकल भी आपका होगा, रनिंग भी होगी, वेट भी मापा जाएगा, चेस्ट भी मापा जाएगा, हाइट भी यहाँ पे आपकी ली जाएगी। रिटन एग्जाम यहाँ पे लिखित परीक्षा आपकी होगी और यहाँ पे मेडिकल टेस्ट भी आपका होगा दोस्तों। लास्ट में आप सबको फाइनल मेड भी बना के दी जाएगी। आइए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए डॉक्यूमेंट यानी कि दस्तावेज के बारे में बात करेंगे तो आपको यहाँ पे बता दिया जाए photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए, यानी कि फ़ोटो के बैकग्राउंड पर कोई भी कलर होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट भी आप सभी के पास होना चाहिए। और यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए PAN card and Aadhaar card, यानी कि कहने का मतलब ये है कि PAN card and Aadhaar card भी आप सभी के पास होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप कोई दूसरा डॉक्यूमेंट यानी कि कोई अदर डॉक्यूमेंट लगा के यहाँ पे इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे। Who can apply, यहाँ पे इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपकी आ, क्या अप्लाई डेट यानी कि शुरुआती और लास्ट डेट क्या निर्धारित की गई है उसको आपको बता दिया जाए। इस भर्ती की शुरुआती डेट जो है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ऑनलाइन की स्टार्टिंग डेट 17 फरवरी 2024 है। दोस्तों रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट अभी तक निर्धारित नहीं की गई है, पेमेंट की लास्ट डेट भी अभी तक निर्धारित की नहीं गई है। एग्जाम डेट एडमिट कार्ड की अभी तक कुछ भी जानकारी निर्धारित नहीं की गई है। जैसी कुछ भी जानकारी निर्धारित की जाएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आए होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर दबा लें। और आप सभी को एक जरूरी बात बता दें कि आप किस राज्य और जिले से बिलोंग करते हैं, आप अपने राज्य और जिले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपके राज्य और जिले से कोई भी नई भर्ती कोई भी नई भर्ती निकल के आए तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सके। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।